Hi everyone, this is Prem, welcome to educational hikes. क्या आपने कभी तारों को देखा है? क्या आपने कभी आसमान में ट्विंकल करते हुए तारों को देखा है? बिल्कुल देखा होगा। फिर तो आपने चांद को भी देखा होगा। अरे मैं तुम्हारे चांद के बारे में बात नहीं कर रहा, मैं ये आसमान वाले चांद के बारे में बात कर रहा हूं। यस, आपने डेफिनेटली देखा होगा। आपने देखा होगा कि ये जो हमारा मून होता है वो कभी-कभी तो पूरा परफेक्ट सर्कल, पूरा गोल गोल दिखता है, बिल्कुल ऐसे। कभी-कभी ये मून बनाना शेप का हो जाता है, बिल्कुल ऐसे, और कभी-कभी तो ये मून बिल्कुल ही गायब हो जाता है। तो मेरी जान, ये चंदा मामा हमारे साथ हाइड एंड सीक क्यों खेलते हैं? ये लुका छुपी हमारे साथ क्यों खेलते हैं? क्या आपको ये पता है? इसके पीछे की साइंस हम पढ़ेंगे आज के इस chapter, chapter number 17, the stars and the solar system of class 8 NCERT science. बहुत डिमांडेड चैप्टर है ये और काफी दिन से बच्चे बोल रहे हैं कि सर ये चैप्टर प्लीज अपलोड करो। तो यार ये चैप्टर मैंने इतनी एफर्ट लगाकर बनाया है कि अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो तो बिलीव करो एक एक वर्ड आपको समझ में आ जाएगा। So let's get started. But आपके लिए मैं चांद तक पहुंचाया और आप मेरे लिए सब्सक्राइब नहीं कर सकते, बटन को हिट करो यार और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि हमारी वीडियोस आपको लगातार रेगुलरली मिलती रहे। So let's get started. Hi everyone, welcome to Computer Screen. This is Prem और आज हम बात करेंगे chapter number 17 from class 8 NCERT science, stars and the solar system की। आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर के line by line Hindi explanation को पढ़ने वाले हैं और केवल एक्सप्लेनेशन को नहीं पढ़ेंगे मेरी जान, animated videos, HD videos, images के थ्रू ये पूरा चैप्टर एक मूवी की तरह समझाने की कोशिश करी है हमने। मेक श्योर कि वीडियो को पूरा देखो मेरी जान, you will fall in love with this chapter. आज की इस चैप्टर में हम अपनी आसमानी दुनिया के बारे में पढ़ेंगे, तारों के बारे में पढ़ेंगे और पूरे सोलर सिस्टम, सोलर का मतलब होता है सन, और सन के अगल-बगल जितने भी प्लैनेट्स होते हैं, चाहे वो वीनस हो गया, अर्थ हो गया, नेपच्यून हो गया, इन सभी प्लैनेट्स को मिलाकर हमारा बनता है solar system. There are 9 planets in our solar system. ये आपको बचपन में ही पढ़ा दिया जाता है। So let's get started with the line by line Hindi explanation of this chapter. Chapter start होता है पहेली एंड बूझो से, टकले से और उसकी बहन से। Paheli and Boojho visited their grandparent village during the summer break. आप ही लोगों की तरह पहेली और बूझो भी अपने दादा दादी के घर गए हैं गर्मियों की छुट्टी में घूमने। एक रात की बात है जब पहेली बूझो ने खाना खा लिया तो वो लोग छत पर आ गए घर के जैसे ही वो लोग घर के छत पर आते हैं, it was clear cloudless night. वो देखते हैं कि आसमान बिल्कुल साफ है, पूरे आसमान में कहीं भी बादल नहीं है। They were surprised to see a large number of bright stars in the sky. पहेली बूझो जैसे ही बाहर आते हैं वो देखते हैं कि आसमान एकदम खुला है, आसमान एकदम साफ है, और जैसे ही वो आसमान में इन छोटे-छोटे टिमटिमाते हुए तारों को देखते हैं ना, दे वर सरप्राइज्ड, वो चौंक जाते हैं कि ओ माय गॉड, ऐसा तो हमने अपनी पूरी जिंदगी में नहीं देखा, इतना प्यारा दृश्य। They had never seen such a beautiful scene in their city. इन्होंने अपने शहर में इतना प्यारा दृश्य कभी नहीं देखा था। पहेली वंडर्ड, अब पहेली सोचती है why the village sky was so different from the night sky in big cities. पहेली सोचती है कि भाई साहब गांव में तारे दिखते हैं, चंदा मामा दिखते हैं, इतना आसमान साफ होता है, वहीं पर बड़े-बड़े शहरों में ये हमें क्यों नहीं दिखाई देते। अब उसके दादाजी पहेली को बताते हैं कि बेटा शहरों में बड़ी-बड़ी लाइट होती है, बड़ी-बड़ी चमकदार लाइट्स होती हैं, धुआं होता है, गाड़ियों से धुआं निकलता है, पॉल्यूशन होता है, जिसकी वजह से जो स्काई होता है, जो आसमान होता है बड़े-बड़े शहरों में, वो कभी-कभी ही खुलता है, कभी-कभी ही साफ दिखाई देता है। Night sky watching can be a fascinating experience at a place where there are no bright lights and the atmosphere is clear. दादाजी बताते हैं पहेली बूझो को कि खुले आसमान को देखना बड़ा ही मजेदार होता है। ऐसी जगह जहां पर बहुत बड़ी-बड़ी लाइट नहीं है, जहां का जो वातावरण है वो बिल्कुल साफ है, ऐसी जगह पर आसमान को देखने में ना बहुत मजा आता है, जैसे गांव में। Look at the sky on a dark clear night, you will see the entire sky dotted with countless stars, some bright and some not so bright. आपको कहा गया है कि आप ना कभी अंधेरी रात में खुले आसमान की तरफ देखो, जब तारे चंदा मामा सब निकले हो, तुम देखोगे कि पूरा आसमान अनगिनत तारों से टिमटिमा रहा है, चमक रहा है। कुछ स्टार्स तो इसमें से चमकदार होते हैं, कुछ स्टार्स बिल्कुल नहीं चमकते, थोड़ा कम चमकते हैं। अब अगर तुम इन स्टार्स को केयरफुली देखोगे, ध्यान से देखोगे ना, तुम देखोगे कि आसमान में बहुत सारी ऐसी चीज हैं जो चमकती नहीं है, जो ट्विंकल नहीं करती स्टार्स की तरीके से। भाई तारे क्या होते हैं, वो चमचमाते हैं। अब जब आप आसमान में देखोगे ना तो आपको कई सारी ऐसी चीजें दिखेंगी जो चमचमा नहीं रही हैं, जो ट्विंकल नहीं कर रही हैं। आपको ये चीजें स्टार के तरीके से ही दिखेंगी, लेकिन ये होती स्टार नहीं है। ये क्या होती है? The objects which do not twinkle are planets. इस आसमान में तारों के अलावा अगर कोई ऐसी चीज है जो चमक नहीं रही है, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम प्लैनेट्स कहते हैं, ग्रह कहते हैं। चाहे वो कोई भी प्लैनेट हो सकता है, हमारे 9 प्लैनेट्स में से चाहे वो कोई भी प्लैनेट हो सकता है, अर्थ हो सकता है, वीनस हो सकता है, नेपच्यून हो सकता है, कोई भी प्लैनेट हो सकता है, ठीक है। The moon is the brightest object in the night sky. अगर रात के अंधेरे में अगर हम देखें तो सबसे ज्यादा चमकदार चंदा मामा ही होते हैं, सबसे ज्यादा चमकदार मून ही हमें दिखाई देता है। और ये जो तारे होते हैं, ये जो प्लैनेट्स होते हैं और मून, ये तीनों चीज मिलाकर और इसके अलावा जितनी भी चीजें हमारे आसमान में होती हैं, इन सभी चीजों को मिलाकर हम इन्हें एक नाम देते हैं, कहते हैं हम इन्हें सेलेस्टियल बॉडीज। सेलेस्टियल का मतलब क्या होता है? आसमानी चीज, आसमान की चीज। समझ में आया? आगे देख लेते हैं क्या कहता है कि are all celestial objects similar? क्या सभी आसमान में पाई जाने वाली चीजें एक जैसी दिखाई देती हैं क्या भाई? अरे नहीं, चंद्रमा अलग दिखाई देता है, सूरज अलग दिखाई देता है, तारे और अलग दिखाई देते हैं। कैसे कह सकते हो कि एक जैसे दिखाई देते हैं? लेट अस फाइंड आउट। चलो पता करते हैं। Our topic number 17.1 is moon. सबसे पहले हम अपनी चाँद के बारे में पढ़ेंगे, मून के बारे में पढ़ेंगे कि ये जो मून है ये अलग-अलग शेप का क्यों दिखाई देता है। इसके लिए करना पड़ेगा हमें एक्टिविटी नंबर 17.1। इस एक्टिविटी में है क्या मेरी जान, चलो देख लेते हैं। इस एक्टिविटी में आपको करना क्या है, observe the moon continuously for several nights. आपको ना कई रातों तक चंदा मामा को देखना है कि मेरे भाई मून कैसे दिखाई देता है। आपको जिस दिन फुल मून आपको आसमान में दिखाई देना, महीने में एक दिन केवल ऐसा आता है जिस दिन पूरा चंद्रमा दिखाई देता है। इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं पूर्णिमा की रात आ गई है। हमारी मदर और सिस्टर्स क्या रहती हैं, व्रत रहती हैं इस दिन, ठीक है, पूर्णिमा जिसे बोलते हैं हम। पूर्णिमा किसे कहते हैं? जिस दिन आसमान में पूरा चाँद दिखाई दे। तो आपको करना क्या है इस एक्टिविटी में यार, make a sketch of the moon every night in your notebook and note the day from the day of the full moon. आपको करना क्या है, आपको जिस दिन आसमान में पूरा चाँद दिखाई देना, जिस दिन पूरा गोला चाँद दिखाई दे। वैसे मैं आपको बता दूँ कि हम इंसान मून का केवल लगभग 60% पार्ट ही देख पाते हैं, केवल 59.2% हिस्सा हम चाँद का देख पाते हैं। बाकी मून को आज तक किसी इंसान ने नहीं देखा। बाकी जो 40% मून का साइज है वो हमारी धरती से दिखाई नहीं देता है मेरी जान। समझ में आया? ये एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए था आपको। आपको इस एक्टिविटी में क्या करना है, आपको स्केच बनाना है, जैसे ये मोहतरमा बना रही हैं। ये जिस दिन आसमान में पूरा चाँद दिखाई दे उस दिन अपने नोटबुक में बना दो कि ओहो आज पूरा चाँद दिखाई दिया, ठीक है। फिर अगले दिन देखो कि कितना हिस्सा कट गया है, फिर उतना बनाओ नोटबुक में, और तब तक बनाना है जब तक वापस ये पूर्णिमा की रात ना आ जाए, जिस दिन वापस ये पूरा मून ना दिखे हमें आसमान में, तब तक हर रातों तक आपको मून का शेप अपने नोटबुक में बनाना है। और ये भी नोट डाउन करना है कि कितने दिन लगे इस चंदा मामा को दोबारा फुल कंप्लीट दिखने में, ठीक है। और ये भी नोट डाउन करो कि स्काई के कौन से वाले हिस्से में फुल मून दिखाई देता है, कौन से वाले हिस्से में एकदम चंद्रमा दिखाई नहीं देते, ठीक है। चलो मैं आपको ये एक्टिविटी बड़ी ही इजीली करवा देता हूं आपको। देखो मैं ये, ये पूरा कॉन्सेप्ट एक्टिविटी से क्या सिखाना चाहता है, ये हमें सिखाना चाहता है भाई कि देखो ये जो पूरा साइकिल होता है ये होता है 29 डेज 12 आवर्स 44 मिनट्स, मतलब 29 दिन 12 घंटे और 44 मिनट लग जाते हैं इस चांद को वापस कंप्लीट दिखने में। मतलब आपको एक महीने में एक दिन ऐसा आएगा जिस दिन पूरा चांद दिखाई देता है, और फिर दोबारा वो चांद हमें कितने दिन बाद दिखाई देगा, 29 दिन 12 घंटे और 44 मिनट के बाद, ठीक है। क्यों? क्योंकि होता क्या है, तुम देखोगे कि भाई ये चंदा मामा ना, ये पहले तो पूरा दिख रहे हैं, फिर थोड़े से कटे हुए दिखाई देंगे, फिर आधा दिखाई देंगे और फिर एकदम कम हो जाएंगे। एक दिन ऐसा आएगा कि एकदम गायब हो जाएंगे। उस दिन हम उनको कहेंगे कि भाई अमावस्या की रात है। अमावस्या, भूत, चुड़ैल इसी रात को निकलती है, अमावस्या की रात। तो भाई एक फुल मून से एक अमावस्या की रात आने में कितना दिन लगता है? 15 दिन, ठीक है, लगभग 14 दिन, 14 दिन 6 घंटे लगते हैं, ठीक है, ऐसे ही कुछ लगता है, 15 दिन लगभग। फिर वापस इस काली रात से पूरा चंद्रमा दिखने में वही पूरा 14.6 घंटे, मतलब टोटल 29 दिन मोटा मोटा मान के चले तो लगता है एक चंद्रमा को वापस कंप्लीट दिखने में, ठीक है। और इस वाले हिस्से को हम कहते हैं न्यू मून। इस वाले हिस्से को बहुत ज्यादा हो गया स्केच, इस वाले जिस दिन हमें आसमान में चांद नहीं दिखाई देता इसको हम कहते हैं न्यू मून, न्यू मून। अब तुम देखोगे ना कि ये पूरा दिन कितना लगा पता चल गया आपको, गॉट इट। अब ये भी देखोगे कि जिस दिन पूरा मून दिखाई देता है उस दिन मून हमारा ईस्ट डायरेक्शन में होगा, और जिस दिन मून ऐसा कटा हुआ दिखाई देता है, ऐसा कटा हुआ दिखाई देता है या एकदम गायब होता है, उस दिन मून समझ जाना वेस्ट वाले हिस्से में है।
ठीक है, समझ में आया? कोई दिक्कत तो नहीं है? पूर्णिमा की रात ईस्ट डायरेक्शन में चंद्रमा रहता है, अमावस्या की रात वेस्ट डायरेक्शन में हमारा चंद्रमा रहता है। समझ में आया? कोई दिक्कत तो नहीं है? चलो आगे बढ़ते हैं। आगे क्या कहता है कि is there a change in the shape of the moon every day. तुम देख रहे हो कि जिस दिन फुल मून निकला था उसके हर दिन बाद इसका शेप बदलता जा रहा है, कभी ऐसा दिख रहा है, कभी ऐसा दिख रहा है, फिर कभी ऐसा, फिर तो एकदम गायब ही हो जा रहा है। यस, हमने देखा। अब देखो, are there days when the shape of the moon appears to be perfectly round? क्या कभी वो दिन तुमने देखा जिस दिन ये चंदा मामा पूरा गोल गोल दिखाई दे रहे थे? हाँ, जिस दिन पूर्णिमा की रात थी, जिस दिन फुल मून का डे था, उस दिन ये चाँद हमें पूरा दिखाई दिया। ठीक है, क्या ऐसे भी दिन आए जब आपको आसमान में बिल्कुल चाँद दिखाई नहीं दिया? हाँ, ये जो अमावस्या की रात होती है जिसको हम कहते हैं न्यू मून, मतलब मून अभी पैदा हुआ है, पैदा हुआ है, दिखाई नहीं देता, फिर थोड़ा थोड़ा बड़ा होगा, दिखाई देगा, दिखाई देगा, दिखाई देगा, एक दिन फुल मून बन जाएगा। फुल मून, न्यू मून, समझ में आया? अब देखो आपको करना क्या है, एक चीज जान के चलो कि द डे, वो दिन जिस दिन हमें पूरा चंद्रमा दिखाई देता है, the day on which the whole disc of the moon is visible is known as the full moon day. जिस दिन हमें पूरा चंद्रमा दिखाई देता है उस दिन हम क्या कहते हैं इस चीज को? Full moon day. Full moon day का मतलब पूर्णिमा की रात या पूर्णिमा का दिन। ठीक है, वैसे चंदा मामा तो रात ही में निकलते हैं, तो तुम पूर्णिमा की रात कहोगे। जिस दिन हमें होल डिस्क ऑफ मून दिखाई दे उस दिन फुल मून डे होता है। समझ में आया? आगे चलते हैं कि उसके बाद हर रात तुम देखोगे, जिस दिन फुल मून था उसके बाद हर रात को तुम देखोगे, क्या देखोगे तुम? The size of the bright part of the moon appears to become thinner and thinner. तुम उसके बाद देखोगे कि हर रात, हर रात क्या होता है, चंदा मामा थिनर, पतले होते जाते हैं, पतले होते जाते हैं, पतले होते जाते हैं। एंड ऑन द फिफ्टींथ डे, और पंद्रह दिन बाद, कितने दिन लगते हैं? मोटा मोटा पंद्रह दिन बाद तुम देखोगे the moon is not visible, चंदा मामा तो दिखाई नहीं दे रहे, गायब ही हो गए। और इस दिन को हम क्या नाम देते हैं? न्यू मून डे का नाम देते हैं। मतलब हमारे चंदा मामा आज ही आज पैदा हुए हैं। The next day only a small portion of the moon appears in the sky. अगले दिन तुम देखोगे कि चंदा मामा का थोड़ा ही हिस्सा हमें दिखाई दे रहा है, मून का केवल स्मॉल पोर्शन हमें दिखाई दे रहा है। फिर तीन चार दिन बाद तुम देखोगे थोड़ा थोड़ा दिखाई दे रहे हैं। और इस वाले हिस्से को हम क्या कहते हैं? This is known as the crescent moon. जब न्यू मून के बाद हमारे मून पे थोड़ी सी लाइट पड़ती है तो ये हमें थोड़ा सा दिखाई देता है, और इस वाले हिस्से को हम कहते हैं क्रीसेंट मून। क्या कहते हैं? Crescent moon. और क्रीसेंट मून धीरे-धीरे बड़ा हो रहा है, इसलिए इसको नाम देंगे वैक्सिंग। देखो जब मून छोटा हो रहा था हमने नाम दिया था वेनिंग, और जब मून बड़ा हो रहा है हम नाम देंगे वैक्सिंग। वैक्सिंग और इसका वाला जो नाम है क्रीसेंट। जब मून एकदम गायब हो जाता है उसके बाद जब हमें थोड़ा सा मून दिखाई देता है ना, उसको हम कहते हैं क्रीसेंट। और बड़ा हो रहा है इसलिए वैक्सिंग का नाम देंगे। इधर ये जो मून है ये छोटा हो रहा है इसलिए वेनिंग क्रीसेंट। ठीक है, देख सकते हो आप यहां पर। Then again the moon grows larger every day and on the fifteenth day once again we get a full view of the moon. होता क्या है कि जिस दिन हमारा एकदम न्यू मून होता है उसके बाद मून धीरे-धीरे बड़ा होता जाता है, धीरे-धीरे बड़ा होता जाता है, और पंद्रहवें दिन, कौन से दिन, फिफ्टींथ डे तुम देखोगे कि आसमान में पूरा चांद निकला हुआ है। The various shapes of the bright part of the moon as seen during a month are called phases of the moon. अब देखो, अब आप पूरे महीने ये जो चंद्रमा का अलग-अलग चेहरा देखते हो ना, कभी हमारा चांद पूरा दिखाई देता है, कभी ये हल्का सा कटा हुआ होता है, कभी आधा कटा हुआ होता है, तो इसको हम कहते क्या है, इसको हम कहते हैं भाई साहब फेजेस ऑफ मून, मतलब चंद्रमा के अलग-अलग चेहरे या चंद्रमा की अलग-अलग कलाएं। समझ में आया? अब देखो एक चीज आपको हमेशा क्लियर होना चाहिए बेटा कि फुल मून से लेकर न्यू मून डे तक पंद्रह दिन लगते हैं, लगभग पंद्रह दिन, थोड़ा सा कम ही होगा। और फिर न्यू मून से लेके फुल मून भी होने में चौदह दिन कुछ घंटे लगते हैं। मतलब टोटल अगर हम बात करें तो the time period between one full moon to the next full moon is slightly longer than twenty nine days. समझ में आया? जब हमें आसमान में एक दिन पूरा चांद दिखाई देता है तो वो पूरा चांद हमें वापस फिर दोबारा कब दिखाई देगा? 29 डेज 12 आवर्स और 44 मिनट बाद ही हमें ये फुल मून दोबारा दिखाई देगा। मतलब एक महीने में हर 29 दिन में हमें एक बार ये पूरा चांद दिखाई देता है। समझ में आया? कई कैलेंडर्स में ना इसी 29 दिन के टाइम पीरियड को लोग महीना मान लेते हैं और इसे लोग ल्यूनर मंथ का नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं? ल्यूनर मंथ का नाम देते हैं। जो लोग चंद्रमा के मूवमेंट के हिसाब से, जो लोग मून के मूवमेंट के हिसाब से अपना मंथ गिनते हैं, वो 29 दिन में ही अपना महीना मना लेते हैं और इस महीने को हम ल्यूनर मंथ का नाम देते हैं। समझ में आया मेरी जान? चलो आगे चलते हैं। अब हमने यहाँ तक पढ़ लिया है, अब आगे देखते हैं। ये टकलू बूझो हमसे कुछ पूछ रहा है, पूछ रहा है कि भैया, मैंने कहा बोलो बूझो, तो बोल रहा है कि भैया why does the moon change its shape every day. ये चंदा मामा अलग-अलग अपना शेप क्यों बदलते रहते हैं? कभी गोले हो जाते हैं, कभी आधा कट जाते हैं, कभी कभी कुछ दिखाई देते हैं, कभी कुछ दिखाई देते हैं। इनका अलग-अलग शेप हमें क्यों दिखाई देता है? तो मैंने कहा बूझो, थोड़ा सा सब्र करो, मैं तुम्हें बताता हूं। और इसके पहले कि मैं आपको ये दिखाऊं कि मून अलग-अलग क्यों दिखाई देता है, इसके पहले देख लेते हैं। पहले कुछ यहां पर बताया गया है कि let us try to understand why phases of the moon occur. हम समझने की कोशिश करते हैं कि चंद्रमा हमें कभी आधा, कभी पूरा, कभी थोड़ा कटा हुआ ऐसा क्यों दिखाई देता है। तुमने ऑलरेडी ये पढ़ा हुआ है चैप्टर नंबर 16 में। तुमने क्या पढ़ा है? That the moon does not produce its own light. जब हम चैप्टर नंबर 16 लाइट पढ़ रहे थे तो मैंने आपको बताया था कि ये जो मून होता है ना, इसके पास खुद की लाइट नहीं होती, ये सन से लाइट को रिफ्लेक्ट करके फिर हमें दिखाई देता है। जब सन की लाइट इस पर पड़ती है तब धरती से हमें ये दिखाई देता है, ये आपको पता है। अब देखो, जो सन होता है, स्टार्स होते हैं, उनके पास अपनी खुद की लाइट होती है, लेकिन चंद्रमा के पास नहीं होती। मून क्या करता है? मून सन की लाइट को अपने ऊपर लेता है, फिर रिफ्लेक्ट कर देता है अर्थ पर। तब हम यहां से देख पाते हैं कि ओ हो हो, चंदा मामा गोल गोल, ठीक है। We see the moon because the sunlight falling on its get reflected towards us. हम चंद्रमा को देख क्यों पाते हैं, पहले ये समझ लो, क्योंकि सनलाइट इस मून पर पड़ता है और ये रिफ्लेक्ट होकर धरती पे आती है, जिसकी वजह से हम इसे देख पाते हैं। अब देखो, we therefore see only that part of the moon from which the light of the sun is reflected towards us. अब देखो, आपको पता है कि जहां तक लाइट आएगी, फॉर एग्जांपल सन मून के केवल, एक सेकंड क्लियर कर देता हूं, ये देखो सन अगर मून के केवल इस हिस्से पर लाइट भेज रहा है तो हमें धरती से केवल यही वाला हिस्सा दिखेगा। अगर मून, मून पर पूरा कंप्लीट लाइट पड़ रहा है तो हमें धरती से पूरा कंप्लीट मून दिखेगा। समझ पा रहे हो कि नहीं? चलो प्रैक्टिकली करके दिखाता हूं भाई कि मून अलग-अलग क्यों दिखाई देता है। ये आपके लिए यहां पर एक्टिविटी दी तो जरूर गई है, बट ये एक्टिविटी थोड़ी सी मुझे सही नहीं लगी, इसलिए मैंने खुद आपको करके दिखाया है कि भाई मून अलग-अलग शेप का क्यों दिखाई देता है। चलो देखते हैं।
Hi everyone, this is Prem, welcome to educational hikes. आज के इस प्रैक्टिकल वीडियो में मैं आपको ये दिखाऊंगा कि हमारा मून हमें धरती से कभी ऐसा, कभी ऐसा और कभी ऐसा क्यों दिखाई देता है, आप भी सोचते होंगे ना। चलो आज के इस वीडियो में मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा कि मून के अलग-अलग शेप और साइज हमें धरती से क्यों दिखाई देते हैं। बट इसके पहले आपको एक चीज पता होना चाहिए ब्रो कि लेट्स से ये हमारा पूरा यूनिवर्स है। फॉर एग्जाम्पल हम लोग स्पेस में हैं, मान लो कि ये सन है, ये है हमारा मून और ये हूं मैं, मतलब अर्थ, ठीक है। ये सन, ये मून और ये अर्थ, ऐसा मान लो आप, गॉट इट। और ऐसा ही होता है सोलर सिस्टम में। अब आपको यह भी पता होगा कि जो अर्थ है वो क्या करती है, वो सन के चारों चक्कर लगाती है और इसको कहते हैं हम कि एक रिवोल्यूशन पूरा हो गया। अगर धरती अपने रास्ते से चलकर ऐसे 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 जाकर इस सन के पूरा चक्कर लगा के आती है तो इसको हम कहते हैं कि भाई वन रिवोल्यूशन पूरा हो गया है। और ये कितने दिन में कंप्लीट होता है? एक साल में। पता है इतना? बिल्कुल ऐसे ही जो मून है ना वो भी अर्थ के चारों चक्कर लगाती है, ऐसे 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 ऐसे, बिल्कुल ऐसे मून भी अर्थ के चारों चक्कर लगाती है और ये मून का रिवोल्यूशन कहलाता है। मून अपना रिवोल्यूशन धरती के चारों चक्कर कितने दिन में पूरा करती है? 29 डेज, 29 दिन में ये मून धरती के पूरा चक्कर लगा लेती है। इतना पता हो गया आपको। एक चीज और यहां पर जानने वाली बात यह है कि जो मून का रास्ता होता है ना वो कुछ ऐसा होता है, ये ऐसे नीचे जाएगी फिर ऊपर आएगी, मतलब मून का जो ऑर्बिट होता है ना वो ऐसे हल्का सा टिल्टेड होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अगर सन, अर्थ और मून एक ही लाइन में होंगे तो भाई मून पे तो लाइट पड़ेगी ही नहीं, हमेशा हमारे धरती पर अमावस्या की रात ही रहेगी, हमारी धरती पर हमेशा अंधेरा छाया रहेगा, कभी मून दिखाई नहीं देगा। अगर धरती, मून और सन हमारी एक लाइन में है तो हमें मून कभी दिखाई नहीं देगा। इसलिए मून का जो ऑर्बिट होता है ना वो हल्का सा ऐसे होता है। क्यों होता है? क्योंकि जो सन की लाइट है वो डायरेक्टली इस मून तक पहुंच सके और हम धरती वालों को भी दिखाई दे। समझ में आया? अगर मैं सन और मून एक लाइन में आ जाएंगे तो मून थोड़ी दिखाई देगा हमें, इसलिए मून का ऑर्बिट ऐसे होता है थोड़ा सा। मून यहां पर है, डायरेक्ट लाइट आएगी और हमारे धरती पर भी लाइट आएगी। समझ में आया? तो इतना तो आप समझ गए। चलो अब मैं आपको दिखाता हूं कि अगर कोई इंसान धरती से देखता है तो उसे मून किस किस पोजीशन में कैसा दिखाई देता है और उसका हम क्या नाम देते हैं।
Let's start.
Okay, अब ये हमारा जो एंगल है ये कैसा एंगल है? ये सामने रहा सन और हम जिस एंगल से हम देख रहे हैं वो रही धरती और बीच में आ जाता है मून। अब देखो ये मून का हमें ब्लैक वाला हिस्सा पीछे से दिख रहा है, मतलब अमावस्या की रात है, न्यू मून निकला है इस दिन। न्यू मून कब दिखाई देता है? जब सन और अर्थ के बीच में मून आ जाता है तब हमें मून का पीछे वाला हिस्सा दिखाई देता है। ये देख रहे हो आपको मून का पीछे वाला हिस्सा दिखाई दे रहा है, मतलब बिल्कुल काला मून, इसको कहते हैं न्यू मून। ठीक है, अब इस दिन के बाद, न्यू मून डे के बाद ये मून हमारा हल्का हल्का बड़ा होता जाता है। तीन चार दिन बाद आप देखोगे कि मून हमारा कुछ ऐसा दिख रहा है। यस, बिल्कुल सही। और इस मून को हम कहते हैं क्रीसेंट मून। क्या कहते हैं? क्रीसेंट मून का नाम देते हैं। और चूंकि जो मून है वो धीरे-धीरे बड़ा हो रहा है इसलिए waxing crescent moon. Got it. अब फिर से तीन साढ़े तीन दिन बाद जब मून हल्का हल्का चल के इधर आएगा तो हमें चांद आधा आधा दिखाई देता है। हम इसे क्या कहते हैं? हम इसे कहते हैं मून ने अपना फर्स्ट क्वार्टर पूरा कर लिया है। समझ में आया? अब फिर वही तीन साढ़े तीन दिन और लगता है मून को थोड़ा और ट्रैवल करने में, तो मून हमें बिल्कुल ऐसा दिखाई देता है। इसको कहते हैं हम गिब्बस मून। क्या कहते हैं? गिब्बस मून। और मून धीरे-धीरे बड़ा हो रहा है इसलिए इस पर्टिकुलर पोजीशन का पूरा नाम है वैक्सिंग गिब्बस मून। अब देखो, अब आपको पता चला कि ऐसा चांद हमें कब दिखाई देता है, बिल्कुल पता चल गया होगा। अब देखो, अब मून जैसे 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 आगे बढ़ता है तो वो कुछ देर बाद हमें पूरा गोल दिखाई देता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इस पर पीछे से सन का जो लाइट है वो डायरेक्ट पड़ रहा है। ठीक है, तो इस वाले मून को हम कहते हैं भाई पूरा चांद, इसको हम कहते हैं पूर्णिमा का चांद या full moon day. Got it. Full moon day के बाद चांद धीरे-धीरे छोटा होता जाता है। फिर आप देखोगे ना तीन साढ़े तीन दिन बाद कि मून हल्का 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 छोटा हो रहा है। और इस वाले मून को हम कहते हैं गिब्बस मून। मैंने आपको बताया है कि जब मून हल्का सा कटा दिखाई दे तो इसको हम कहते हैं गिब्बस मून। लेकिन अब मून आगे धीरे-धीरे छोटा ही होगा, इसलिए वैनिंग गिब्बस मून। क्या नाम देते हैं? वैनिंग गिब्बस मून। अब जैसे जैसे फिर ये अपना और आगे जाएगा और आगे जाएगा और आगे जाएगा तो ये मून हमें बिल्कुल आधा आधा दिखाई देने लगेगा। ये होता है मून का थर्ड क्वार्टर। ठीक है, अब फिर ये साढ़े तीन चार दिन बाद मून आपको ऐसा क्रीसेंट दिखाई देने लगेगा। देख रहे हो, केवल हल्का सा एक हिस्सा दिख रहा है मून का, तो इसको कहते हैं क्रीसेंट मून। और मून धीरे-धीरे छोटा ही हो रहा है, इसलिए वेनिंग क्रीसेंट मून। क्या कहते हैं?
वेनिंग क्रिसेंट मून। अब आगे फिर जब मून सन के सामने आ जाएगा तो फिर से भाई अमावस्या की रात हो जाएगी, हमें मून बिल्कुल दिखाई नहीं देगा। और इस वाले मून के पोजीशन को हम कहते हैं न्यू मून। समझ में आया? कोई दिक्कत तो नहीं है बेटा? अभी आप समझ गए होंगे कि मून अपना अलग-अलग पार्ट कैसे दिखाई देता है। देख रहे हो, जैसे जैसे घूमेगा वो अपना हल्का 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 ऐसे दिखाई देने लगता है। So this is the phenomenon behind new moon day and full moon day. I hope you loved this activity. Let's read further.
Okay, so this was the activity. हमने एक्टिविटी में समझा कि हमें फुल मून कब दिखाई देता है, हमें न्यू मून कब दिखाई देता है, हमें क्रीसेंट मून कब दिखाई देता है। ये सारी चीजें अभी हमने एक्टिविटी में जान ली है। अब देखते हैं आगे क्या लिखा है। यहां पर कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज दी गई है। कहा गया है कि एक बात याद रखना कि एक तो आपको पता है कि जो मून है वो अर्थ के अराउंड घूमता है। ये जो अर्थ है, अर्थ के चारों तरफ ये मून अपने पाथ पर, अपने ऑर्बिट में घूमता है, ये हमें पता है। लेकिन जो अर्थ है वो सन के चारों ओर घूमता है, ये भी हमें पता है। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जिस डायरेक्शन में मून रिवॉल्व करता है अर्थ के, उसी डायरेक्शन में अर्थ भी रिवॉल्व करता है सन के। मतलब अर्थ और मून दोनों एक ही साथ एक ही डायरेक्शन में चलते हैं। समझ में आया? कोई दिक्कत तो नहीं है मेरी जान? चलो आगे देखते हैं क्या कह रहा है। आगे हमसे कहता है कि can you now guess the relative positions of the sun, moon and earth on the full moon and on the day of new moon. क्या अब आपको पता चला कि जब हमें आसमान में पूरा चांद दिखाई देता है तब मून किस तरफ होता है? एकदम सन के अपोजिट तरफ। गॉट इट? जहां पर सन की पूरी तरीके से लाइट पहुंचती है तभी तो हमें पूरा मून दिखाई देता है। और न्यू मून के दिन क्या होता है? न्यू मून के दिन सन और अर्थ के बीच में मून आ जाता है और हम मून का पीछे वाला हिस्सा देखते हैं, इसलिए हमें मून बिल्कुल दिखाई नहीं देता। अब आपको करना क्या है? Sketch these positions in your notebook. In which part of the sky would you look for the full moon. अब आपको एक चीज यहां पर पूछा है कि जो फुल मून होता है, जब हमें पूरा आसमान में चांद दिखाई देता है तो वो किस तरफ होता है? ईस्ट डायरेक्शन में होता है या वेस्ट डायरेक्शन में होता है? तो मैं आपको बता दूं, आप नोटिस भी कर लेना, जब कभी भी आसमान में पूरा चांद दिखाई देता है वो ईस्ट डायरेक्शन में होता है, पूर्व, पूरब की दिशा में होता है। समझ में आया? और जब हमें न्यू मून दिखाई देता है, जब हमें बिल्कुल चांद दिखाई नहीं देता आसमान में, तो समझ जाना उस दिन मून
वेस्ट डायरेक्शन में है। ठीक है, समझ में आया? The size of the illuminated part of the moon visible from the earth increases each day after the new moon day. हमने इस एक्टिविटी में जो अभी हमने एक्टिविटी करी उसमें हमने देखा कि जब चांद एकदम काला था, जिस दिन न्यू मून डे था, जिस दिन हमें आसमान में चांद नहीं दिखता, उसके दो तीन दिन बाद हम देखेंगे तो थोड़ा सा चांद दिखेगा, फिर दो तीन दिन बाद देखेंगे कि थोड़ा और बड़ा हो गया है। मतलब क्या है कि मून की साइज न्यू मून डे के बाद थोड़ी थोड़ी इंक्रीज होती है, और वहीं पर जब हमें आसमान में पूरा चांद दिखाई देता है उसके बाद क्या होता है, उसके बाद धीरे धीरे मून की जो साइज होती है वो डिक्रीज होती है, कम हो जाती है। ठीक है, बहुत सही, चलो हमने पढ़ लिया। अब अब पहेली हमसे कुछ पूछ रही है, पहेली पूछ रही है कि मैंने सुना है कि हम मून का कभी भी पीछे वाला हिस्सा नहीं देख पाते हैं। तो बिल्कुल सही है, हम मून का पीछे वाला हिस्सा नहीं देख पाते। क्यों? क्योंकि भाई जहां पर सन की लाइट नहीं पड़ेगी वहां पर मून का हिस्सा हमें धरती पर कैसे दिखाई देगा? हमने देखा ना कि इस मून के पास अपनी तो लाइट होती नहीं है, वो सन से लाइट लेता है फिर हमारी धरती पर रिफ्लेक्ट करता है। लेकिन जिस दिन सन और मून एकदम सामने सामने होंगे, हम पीछे से थोड़ी देख पाएंगे मून का हिस्सा। ठीक है, तो ये बात बिल्कुल सही है कि हम मून का पीछे वाला हिस्सा देख नहीं पाते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पर सन की लाइट नहीं पड़ती है। ये हमने अभी एक्टिविटी में भी देखा ना, और इसके लिए यहां पर इन्होंने एक अलग एक्टिविटी करी है, एक्टिविटी नंबर 17.3। आई थिंक ये एक्टिविटी करने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको पता है कि हम मून का पीछे वाला हिस्सा अगर देख पाते तो 30 के तीसों दिन हमारे आसमान में पूरा चांद दिखाई देता। इसका मतलब क्या है, हमें पूरा चांद तो दिखाई देता नहीं, मतलब पीछे वाला हिस्सा हमें दिखाई नहीं देता। ठीक है, समझ में आया। अब देखो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यहां पर करी गई है कि जो मून होता है वो अपना एक रोटेशन और एक रिवोल्यूशन दोनों पूरा कर लेता है जब वो अर्थ के एक चक्कर लगाता है। मतलब क्या है, for example this is moon और ये है हमारा अर्थ। ठीक है, जब मून अर्थ के ये चक्कर लगाकर आता है ना, तो इसमें इसका रोटेशन और रिवोल्यूशन दोनों पूरा हो जाता है। रोटेशन और रिवोल्यूशन दोनों पूरा हो जाता है। एक रोटेशन पूरा होता है और एक रिवोल्यूशन पूरा हो जाता है। रोटेशन का मतलब क्या है? रोटेशन का मतलब ये होता है कि फॉर एग्जांपल मून यहां पर है और इसकी मून की ये एक्सिस है, एक्सिस पर ही अगर मून गोल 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 घूम रहा है तो उसको कहते हैं रोटेशन। ठीक है, और लेकिन वहीं पर अगर मून हमारा अर्थ के पूरा चक्कर लगाता है तो इसको कहते हैं रिवोल्यूशन। रिवोल्यूशन और रोटेशन का मतलब समझ में आया? देखो बहुत ही सिंपल है कि रोटेशन उसे कहते हैं जहां अपनी ही जगह पर आप गोल गोल घूम रहे हो, लेकिन रिवोल्यूशन उसे कहते हैं जब आप किसी चीज के चारों तरफ घूम रहे हो। ठीक है, समझ में आया? तो मून भैया अपना एक रोटेशन और एक रिवोल्यूशन पूरा कर लेता है जब वो धरती के चारों ओर एक बार घूमता है। ठीक है, समझ में आया? चलो आगे पढ़ेंगे हम। Now move to next topic, और हमारा नेक्स्ट टॉपिक है द मून्स सरफेस, मतलब हमारे मून का सरफेस कैसा होता है। जैसे अर्थ का सरफेस कहीं कहीं प्लेन है, कहीं पहाड़ है, कहीं नदियां हैं, बिल्कुल वैसे ही मून का सरफेस कैसा होता है, क्या आपको ये पता है? नहीं पता होगा, चलो मैं बताता हूं। देखो आपको पता है कि जो मून है ना वो बहुत ही आकर्षित चीज हुआ करती थी पोएट्स के लिए और स्टोरी टेलर्स के लिए। जो लोग कविताएं सुनाते थे, जो लोग कहानियां सुनाते थे ना, वो बार-बार अपनी कविताओं में, कहानियों में मून की बात किया करते थे। वो गाना भी तो है ना, चांद तारों में नजर आए तेरा चेहरा। भाई मून पर इतने बड़े-बड़े गड्ढे हैं, कहां नजर आएगा चेहरा, कहां देख रहे हो तुम? चलो ठीक है। But when astronauts landed on the moon, देखो ये पोएट्स लोग, स्टोरी टेलर्स लोग, इन्हें लगता था कि भाई मून बहुत अच्छी जगह है, एकदम प्यारी सी जगह है। लेकिन जब हमारे एस्ट्रोनॉट्स मून पर गए ना, उन्होंने क्या देखा? They found that the moon's surface is dusty and barren. जब एस्ट्रोनॉट्स हमारे मून पर गए तो उन्होंने देखा कि ये जो मून का सरफेस है, जो मून का सतह है ना, वो बहुत ही ज्यादा गंदा है, बहुत ही ज्यादा बिरान पड़ा हुआ है, वहां पर कुछ नहीं है। देख पा रहे हो कितना बेकार सरफेस है मून का। ठीक है, there are many craters of different size. Moon पर बहुत बड़े-बड़े गड्ढे हैं अलग-अलग साइज के, कोई छोटा गड्ढा है, कोई बड़ा गड्ढा है। It also has a large number of steep and high mountains. Moon पर ना बहुत बड़े-बड़े पहाड़ हैं, एकदम स्टीप। स्टीप का मतलब क्या होता है? एकदम खड़े-खड़े, परपेंडिकुलर माउंटेन्स हुआ करते हैं मून पर। ठीक है, some of these are as high as the highest mountain on the earth. और मून पर कई पहाड़ तो इतने बड़े हैं, जैसे हमारे, हमारे दुनिया में सबसे बड़ा पहाड़ कौन सा है, माउंटेन कौन सा है? माउंट एवरेस्ट ना। माउंट एवरेस्ट से भी बड़े-बड़े पहाड़ मून पर पाए जाते हैं। पता है कि नहीं? नहीं पता, जान लो अब। The moon has no atmosphere. एक बहुत ही जानने वाली चीज ये है कि हमारा जो मून होता है ना, उस पर एटमॉस्फेयर नहीं है। एटमॉस्फेयर का मतलब क्या होता है? जैसे हमारी धरती पर एटमॉस्फेयर है जिसकी वजह से हम सांस ले सकते हैं, हम ऑक्सीजन को ले सकते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ सकते हैं। लेकिन मून में एटमॉस्फेयर ही नहीं है, वहां हवा ही नहीं है, ना ही वहां पर पानी है। अब आप बताओ कि जहां पर हवा नहीं है, जहां पर पानी नहीं है, क्या वहां पर इंसान जिंदा रह सकता है? बिल्कुल नहीं रह सकता मेरे भाई। जहां पर हवा नहीं है तो वो सांस कैसे लेगा, पानी नहीं है तो पिएगा कैसे? और टकलू बूझो हमारा एक क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई जब हवा नहीं है, जब पानी नहीं है तो इंसान तो जिंदा रह नहीं सकता, तो क्या हम कोई आवाज सुन सकते हैं क्या मून पर? तो मैं आपको बता दूं, हम साउंड वहीं पर सुन सकते हैं जहां पर एयर हो। क्यों? क्योंकि एयर के थ्रू ही साउंड एक जगह से दूसरे जगह ट्रेवल करता है।
एयर हमारा साउंड के लिए मीडियम का काम करता है और जहां पर हवा नहीं वहां पर आवाज नहीं, तो मतलब हम मून पर आवाज नहीं सुन सकते। अब देखो पहेली बूझो को बता रही है कि हमने चैप्टर नंबर 13 में पढ़ा था, जब हम साउंड चैप्टर पढ़ रहे थे तो हमने पढ़ा था कि साउंड तभी ट्रेवल करती है जब कोई मीडियम हो। मीडियम का मतलब कोई एयर हो, तभी साउंड हमारा एक जगह से दूसरे जगह ट्रेवल करेगी। तो भाई मून पे तो एयर है नहीं, तो हमें साउंड आएगी ही नहीं। समझ में आया? समझ में आया कि नहीं समझ में आया? अब देखो, डिड यू नो, क्या आप जानते हो? क्या जानते हो आप? देखो ऑन जुलाई 21 1969, 21 जुलाई 1969 की बात है, अमेरिकन एस्ट्रोनॉट नील आर्मस्ट्रांग पहली बार मून पर कदम रखा और उसके बाद एडविन एल्ड्रिन दूसरे ऐसे व्यक्ति बने जिन्होंने मून पर अपना कदम रखा। मतलब who was the first man to land on moon? Neil Armstrong वो पहला इंसान था जिसने पहली बार चंद्रमा पर कदम रखा। और दूसरा इंसान कौन था? एडविन एल्ड्रिन वो दूसरा इंसान था जिसने नील आर्मस्ट्रांग के बाद मून पर कदम रखा। समझ में आया? ये देखो, ये नील आर्मस्ट्रांग है, कोई एस्ट्रोनॉट है जो मून पर खड़ा है। So this is all about the moon, this is all about this part. हम अपने नेक्स्ट पार्ट में और सेलेस्टियल बॉडीज जैसे सन, स्टार्स, अर्थ, इन चीजों के बारे में खूब डिटेल में पढ़ेंगे। तब तक बने रहिए हमारे चैनल के साथ। मेरे भाई लाइक सब्सक्राइब ठोक दो और मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।